नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप भी Ek Phone Se Dusre Phone Me अपने कॉन्टैक्ट भेजना चाहते हो यानी सेंड करना चाहते हो, आपने शायद मोबाइल चेंज करा होगा या आपके जो नंबर हैं वो डिलीट हो गए होंगे या कोई भी चीज़ हो सकती है, तो Ek Phone से Contact Dusre Phone Mein Kaise Bheje Bluetooth के ज़रिए, आइए जानते हैं। तो यहाँ पे ब्लूटूथ के ज़रिए आप बहुत जल्दी से यानी सिर्फ एक या दो मिनट के अंदर ही कॉन्टैक्ट सेंड कर सकते हो। तो इसके लिए आपको क्या-क्या स्टेप फॉलो करने हैं मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे हमारे इस वाले फ़ोन में कॉन्टैक्ट हैं और इस फ़ोन में हम सेंड करना चाहते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको चेक कराता हूँ। तो यहाँ पे हम जाते हैं और कॉन्टैक्ट में जाते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक भी कॉन्टैक्ट अभी नहीं है। ये हमारी प्रोफाइल है जो हमने बनाई थी, बाकी एक भी कॉन्टैक्ट नहीं दिखा रहा है, नो कॉन्टैक्ट लिखा हुआ है। यहाँ पे आपको उस मोबाइल में जाना है जहाँ पे आपके कॉन्टैक्ट हैं। तो हमारे इस मोबाइल में कॉन्टैक्ट हैं तो हम इसे ओपन कर लेते हैं। तो हमने कॉन्टैक्ट को ओपन कर लिया है। फिर आपको यहाँ पे दिखाई देंगे सारे कॉन्टैक्ट। तो टोटल हमारे आठ सौ सत्ताईस कॉन्टैक्ट हैं, आपके भी शायद इतने होंगे या कम भी हो सकते हैं। तो आपको तीन डॉट पे टच करना है या सेटिंग्स पे टच करना है और सेटिंग्स में चले जाना है। यहाँ पर आपको मिलेगा इंपोर्ट और एक्सपोर्ट कॉन्टैक्ट। मेन आपको यही चीज़ ढूंढ लेनी है, तो आप इसको ढूंढ लीजिए। तो इस पर टच करिए और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा एक्सपोर्ट टू स्टोरेज। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है, या आपका लिखा होगा एक्सपोर्ट टू एसडी कार्ड या आपका लिखा होगा एक्सपोर्ट टू इंटरनल। तो आपको एक्सपोर्ट टू स्टोरेज पे टच करना है। यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे कुछ लिखा हुआ आएगा, आपको इसे ध्यान से समझ लेना है और याद कर लेना है। देखिए यहाँ पे लिखा है your contact list we exported file M N T S D card zero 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 one V C F. तो लास्ट में जो नाम दिखा रहा है ये हमारी फाइल का नाम बन जाएगा। आपको इसे याद कर लेना है, कहीं आप भूल गए तो आपको दिक्कत हो सकती है। तो वी सी एफ लिखा होगा लास्ट में, ओके करिए और आपकी जो फाइल है वो आपके इंटरनल स्टोरेज में पहुंच चुकी है। आप ऊपर की तरफ से नीचे करेंगे तो यहाँ पे दिखाई देगा एक्सपोर्टिंग फिनिश्ड, इस पर टच करें। अपना इंटरनल स्टोरेज यानी अपने फ़ोन का जो स्टोरेज है ओपन कर लीजिए, यानी माई फाइल्स ओपन कर लीजिए, जहाँ पे सारे फोल्डर्स आ जाते हैं। यहाँ पे आप डायरेक्ट नीचे की तरफ आइए, यहाँ पे आपको मिलेगा वो फाइल जो हमारी सेव करी हुई होगी। तो ये रही हमारी वाली file zero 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 one dot V C F. आपको इसे सिलेक्ट कर लेना है, शेयर ऑप्शन पे क्लिक करना है या सेंड करना है और ब्लूटूथ पे टच करना है। फिर आपको अपने दूसरे फ़ोन में ब्लूटूथ चालू करना है। तो यहाँ पे हम इसे चालू कर लेते हैं। चालू करने के बाद आपको थोड़ा सा वेट करना है। यहाँ पे ये रिफ़्रेश होने लग जाएगा, आपको भी इसे रिफ़्रेश करना है और यहाँ पे आपको अपने दूसरे वाले फ़ोन का जो नाम है वो शो कराने लग जाएगा। यहाँ पे हमारा फ़ोन है गैलेक्सी एस सेवन एज, तो हम इस पर टच करते हैं।
यहाँ पे एक्सेप्ट करने को या पेयर करने को कहेगा तो पेयर कर लीजिए। देखिए पेयर हो रहा है और एक्सेप्ट करने को कह रहा है मुझे, तो एक्सेप्ट कर लीजिए। पेयर करने को कहता है पेयर कर दीजिए। और यहाँ पे हमारी फाइल आ चुकी है, आप देख सकते हैं रिसीव्ड दिखा रहा है। आप ऊपर से करेंगे तो यहाँ पे भी दिखा देगा फाइल रिसीव्ड। आप इस पर टच करिए, आपकी फाइल यहाँ पे शो करा देगी। आप इस पर टच करेंगे, ओके करने के लिए कहेगा या एक्सपोर्ट करने को कहेगा तो ओके कर दीजिए। अगर आपको ये यहाँ से नहीं मिलता है तो वो आपको मिलेगा फाइल मैनेजर में से। तो माई फाइल्स में यानी फाइल मैनेजर में जाइए और आपको इंटरनल स्टोरेज में वो चीज़ मिल जाएगी जो आई होगी। तो यहाँ पे ब्लूटूथ वाले ऑप्शन पे टच करके चेक कर लीजिए आई कि नहीं। तो यहाँ पे हमने उसे पहले ही यूज़ कर लिया है, इसलिए यहाँ पे शो नहीं करा रहा है, वरना आप यहाँ पे रिसीव्ड में चेक कर लीजिए। फिर आप अपने कॉन्टैक्ट चेक कर लीजिए हुए कि नहीं। तो यहाँ पे हम फ़ोन पे जाते हैं, कॉन्टैक्ट पे जाते हैं तो आप देख सकते हैं हमारे सारे कॉन्टैक्ट यहाँ पे आ गए हैं जो हमारे इस फ़ोन में थे। तो हम इसको दिखा देते हैं आपको। तो यहाँ पे हमारे सारे कॉन्टैक्ट आ गए हैं, देख सकते हैं सेम आ रहे हैं। ऐसे आप इसको इस्तेमाल करें। और अगर आपको वीडियो पसंद आई, मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है तो कमेंट करना मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही।